लूपोजाइम प्लस इसका प्रो बॉडी फॉर्मूला आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को नेचुरली बैलेंस करने में मदद करता है। लूपोजाइम प्लस आपका पाचन रहे इन कंट्रोल।
एक महिला होने के नाते और एक एक्ट्रेस होने के नाते ये बॉलीवुड ने या टॉलीवुड ने या पंजाबी इंडस्ट्री ने हमें बहुत सारा नाम, पैसा, शोहरत सब चीज़ें दी हैं। पर ये न्यूज़ सुनकर या मुझे झिझोड़ दिया है या फिर मैं बहुत निराशाजनक हो गई हूँ कि ये बात आज नहीं आई है, आज से ये फोर्सफुली सभी के द्वारा बाहर आई है। पर ये सब चीज़ें बहुत पहले से ही सभी के नॉलेज में थी कि ये सब चीज़ें इंडस्ट्रीज़ में, फिर वो बॉलीवुड हो या टॉलीवुड हो या पंजाबी इंडस्ट्री हो या फिर पंजाबी इंडस्ट्री में भी बहुत बड़े पैमाने में ये यूज़ किया जाता है, या वेस्ट बंगाल की इंडस्ट्री हो या साउथ की हो, ये हर इंडस्ट्री में इसका सेवन होता है। जो रेव पार्टियां होती हैं वो प्राइवेट जगहों पर ये बहुत सालों से चलते आ रहा है। और फिर यह दीपिका हो या फिर एक्स वाई जेड कोई भी इंडस्ट्री का व्यक्ति हो, उस पर यह कार्रवाई होनी चाहिए। एक्ट्रेस एक्टर जब बड़े बनते हैं तो वो लोगों के ही सपोर्ट से बनते हैं, फिर वो कोई भी नाम से हो या कितने बड़े पद पे हो या कितने बड़ी कोई भी चीज़ हो। मैंने सिर्फ बॉलीवुड नहीं, मैंने बोला है कि पॉलिटिशियंस में भी जितने भी बच्चे पॉलिटिक्स के लोगों के बच्चे इसका सेवन करते हैं, उनकी भी जांच हो, उनकी भी इंक्वायरी हो। बड़े अधिकारी जो बहुत पैसे लेकर बड़े-बड़े अधिकारियों से रिटायर्ड हुए हैं, उनके बच्चे बड़े-बड़े कॉलेजेस में जाते हैं। आपको भी पता होगा, see this is very practical when we hear and when we talk to everybody. Yes, अब अगर मैं एक का नाम लेती हूँ या दो का नाम लेती हूँ, I am saying minimum of people in politics, जो कई लोग हैं पॉलिटिक्स में भी, उनके बच्चे इसका सेवन करते हैं और ये चीज़ें जग जाहिर है, सिर्फ उस पर इंक्वायरी नहीं होती है because they are politician, they are related to politics and they are big name in politics, because of that उनके ऊपर कोई कार्रवाई इंक्वायरी डिपार्टमेंट करती नहीं है। तो मेरी पहले से मांग है कि सिर्फ ये नहीं, और बड़े बिजनेसमैन ऐसे बहुत बड़े नाम हैं जो बिजनेसमैन के बच्चे भी ये चीज़ों को एडिक्ट हैं और वो खुद पार्टियां देते हैं जिसमें बॉलीवुड एक्टर एक्ट्रेसेस जाती हैं, जिसमें बहुत बड़े अधिकारियों के बच्चे जाते हैं, they have get to get together into that and आठ नौ जनों की पार्टियां टोली रहती हैं जिसमें ये सब चीज़ें होती हैं। मेरा सिर्फ एक ही कहना है कि जो भी मिनिमम अमाउंट जो बॉलीवुड में है, जो ऐसे कुछ परसेंटेज हैं जो बॉलीवुड हो, पॉलिटिक्स में हो या फिर व्यापारी हो, बड़े बिजनेसमैन हो, इन बच-, इनके ही बच्चों के ऊपर वो सेम कार्रवाई होनी चाहिए, ना कि सिर्फ बॉलीवुड को टारगेट करना चाहिए, ना कि मीडिया है करके, ENTERTAINMENT फील्ड है करके उसे पूरे वर्ल्ड में, पूरे सब जगह इसका प्रचार प्रसार करना चाहिए। मुझे लगता है कार्रवाई होनी है तो सभी के लिए एक समान कार्रवाई, जो स, हमारा संविधान हमें सिखाता है उसी के नियम से कार्रवाई हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए। दीपिका हो, मैं कल से सुन रही हूँ कि it is all over the media, only Deepika के मैसेज में ऐसा लिखा गया, and 2017 and you are sitting in 2020।